आज मैं एक और प्रेम कहानी लेकर आ गया हूं जिसका नाम है इश्क का जुर्म। जानने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि हमारी नई से नई वीडियो आप तक पहुंच सके। एक तथाकथित बुद्धिजीवी मंच से युवाओं को संबोधित कर दैहिक प्रेम के आकर्षण से मुक्त हो समाज के प्रति उनके कर्तव्यों पर ध्यान केंद्रित करने का आग्रह करने की भरपूर कोशिशें कर रहे थे। नौजवानों, देश के आने वाले कल के नसीब की उभरती लकीरों, महबूब के फजूल इश्क में कुछ हासिल नहीं। अभी अपनी उफनती जवानी में तुम्हें इन रेशमी बालों, इन गुलाबी लबों, इन मद भरे नैनों की गहराइयों में तमाम दुनिया की रोशनियां नजर आएंगी, मगर दरअसल यहां उलझ कर जिंदगी में बदनामियों और गुमनामियों के अंधेरों के सिवा कुछ नहीं मिलता। जब इस मामूली जिस्मानी इश्क का भूत उतरेगा और जिंदगी की संग दिल हकीकत से रूबरू होंगे, तब मेरी बातें समझ आएंगी। जिनकी दुनिया महबूब की निगाहों से शुरू होकर बाहों में खत्म हो जाती है। गालिब, मीर, फैज़, खय्याम या खुसरो की सरपरस्ती में कैद उस दुनिया से बाहर विवेकानंद कलाम की एक दुनिया और भी है जो इल्म कराती है कि बतौर इंसान तुम्हारे फर्ज क्या है। इनकी तालीम के आफताब में अपनी जिंदगानी, अपना मुस्तकबिल रोशन करो। अपने ज़हीन ख्वाबों को तरक्की और शोहरत की उम्मीदों से जीनत करो। इन्हें हुस्न और इश्क के बदनीयत हलफनामे पर कुर्बान न हो जाने दो। एक खुददार इंसान की अचानक जुबान लड़खड़ा गई। सामने वाली पंक्ति में अभी अभी मुख्य अतिथि के तौर आकर बैठी मैडम मालिती, जो किसी जमाने में बुद्धिजीवी महोदय का पहला इश्क थी, ने यह अवरोध उत्पन्न किया था। विवेकानंद जी, कलाम जी, आप तो फिर हार गए। हाय रे इश्क, तुझसे न जीता जाए, ये इश्क का जुर्म है, वो किसी को नहीं बख्शता।